हेलो फ्रेंड्स, आप देख रहे हैं Technical Hindi Guruji. फ्रेंड्स, जैसा कि आप सभी को पता है कि एमसीसी ने नीट की काउंसलिंग स्टार्ट कर दी है और फ्रेंड्स कई छात्र कमेंट्स कर रहे थे, सर हमें फुल लाइव प्रूफ बताइएगा कि इसका रजिस्ट्रेशन कैसे होगा, चॉइस फिलिंग कैसे होगी, पेमेंट कैसा कैसे होगी। तो उसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूं। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो जाकर चैनल पर देख सकते हैं और उसकी लिंक भी नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, उस वीडियो को जरूर देखिएगा। क्या क्या गलती आपको नहीं करनी है फ्रेंड्स, ये गलती आपका काउंसलिंग कैंसिल करा सकती है, आपका कैंडिडेचर कैंसिल करा सकती है, आप फिर दोबारा काउंसलिंग में पार्टिसिपेट नहीं कर सकते। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे फिलहाल कि सही चॉइस फिलिंग कैसे करें। बहुत ज़्यादा छात्र कमेंट कर रहे थे, सर ये बताइएगा कि सही चॉइस फिलिंग कैसे करें। मैं स्टेप बाय स्टेप आपको बताऊंगा, ठीक है, किस किस चीज़ों का चॉइस फिलिंग करते समय आपको ध्यान रखना है, कितने मार्क्स वालों को कौन सी कॉलेज फिल करनी चाहिए, कौन सी कॉलेज फिल करनी नहीं चाहिए, ये भी इस वीडियो में बताऊंगा। एम्स जिपमर कब फिल करें, कब फिल नहीं करें, कितने मार्क्स वाले छात्र इसको फिल कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स ये सभी कुछ इस वीडियो में डिस्कस करेंगे, ठीक है। जब आप चॉइस फिलिंग करते हैं, हमें चॉइस फिलिंग करते हैं तो वहाँ पर आपको किन किन बातों का ध्यान रखना चाहिए, फीस का क्या ध्यान रखना चाहिए, ठीक है, कॉलेज मैनेजमेंट का क्या ध्यान रखना चाहिए, तो सभी इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया, वीडियो को लाइक करके Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस कर लें। तो चलिएगा वीडियो स्टार्ट करते हैं और आपको बताते हैं, और इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिएगा फ्रेंड्स। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पर मैं आपको बताने वाला हूँ, देखिए मैं एकदम लाइव प्रूफ तो नहीं आ पा रहा हूँ, लेकिन आपको मैंने सोचा वीडियो बनाकर ही बता दिया जाए। तो यहाँ पर देखिएगा, अगर मैं काउंसलिंग की बात करूँ तो बहुत से छात्रों को ये दिक्कत हो रही है कि अगर उनका रजिस्ट्रेशन अगर कंप्लीट हो रहा है तो रजिस्ट्रेशन के बाद वो जब लॉगिन कर रहे हैं तो लॉगिन करने में दिक्कत आ रही है, ठीक है। स्टेप बाय स्टेप जो चॉइस फिलिंग कर रहे हैं तो वहाँ पर कोई दिक्कत परेशानी आ रही है। तो मैं आपसे रिकमेंड करूँगा कि ये सर्वर प्रॉब्लम है, ये सभी के साथ हो रही है और एमसीसी इसे जल्दी ही ठीक कर देगा, आप परेशान ना हो। अभी आपके पास दो या तीन नवंबर तक समय है, सोच समझ कर कीजिएगा, ज़्यादा जल्दी ना करें। और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि जब आप काउंसलिंग का रजिस्ट्रेशन या उसकी चॉइस फिलिंग करें तो अपने मोबाइल से ना करें, मोबाइल से हो सकता है एरर दिखा दे और कोई परेशानी दिक्कत आपके सामने आ जाए, इसलिए आप लैपटॉप का प्रयोग कीजिएगा या किसी कंप्यूटर का प्रयोग कीजिएगा, ठीक है। तो ये सब बात आपको ध्यान रखनी है। और आपके लैपटॉप या कंप्यूटर में जो भी अनवांटेड फाइल्स वगैरह पड़ी हैं, बेकार फाइल्स हैं, ठीक है, उनको सभी डिलीट करने के बाद ही इसकी काउंसलिंग करें। और यहाँ पर मैं कहना चाहूँगा कि जब ये आप रजिस्ट्रेशन या चॉइस फिलिंग करते हैं, ठीक है, काउंसलिंग करते हैं अपनी, तो काउंसलिंग के समय दिन में इसका सर्वर थोड़ा डाउन रहता है, ठीक है, वीक सर्वर है थोड़ा, इसलिए आप या तो रात में बारह बजे के टाइम, एक बजे के टाइम कीजिएगा इसकी काउंसलिंग, या फिर आप बिल्कुल सुबह ही मॉर्निंग में उठकर ही इसकी जो है रजिस्ट्रेशन वगैरह कीजिएगा, आपको सर्वर की परेशानी नहीं होगी, ठीक है। तो चलिएगा मैं बताता हूँ आपको कि इसमें कितने कितने मार्क्स वाले कौन कौन से छात्र कौन कौन सा कॉलेज यहाँ पर फिल कर सकते हैं। सबसे पहले फ्रेंड्स मैं बात करूँ यहाँ पर जनरल और ओबीसी वाले छात्र, ईडब्ल्यूएस वाले छात्रों के लिए, ठीक है, ईडब्ल्यूएस, ओबीसी और जनरल वाले छात्रों के, अगर इन कैटेगरी के छात्रों के 610 नंबर से बिलो हैं, यानी कि कम है, ठीक है, अगर 610 नंबर से कम है और एससी एसटी वाले छात्रों के 450 नंबर से कम है, ठीक है, 450 नंबर से कम है, तो ऐसे छात्र क्या करें कि जब आप काउंसलिंग करेंगे, चॉइस फिलिंग करेंगे, तो वहाँ पर सभी चॉइस फिलिंग कर दें, ठीक है, यानी कि ओबीसी, एस, जनरल ओबीसी और ईडब्ल्यूएस वाले छात्रों के 610 मार्क्स से अगर कम मार्क्स हैं और एससी और एसटी वालों के 450 से कम मार्क्स हैं, तो काउंसलिंग में जब चॉइस फिलिंग करते हैं तो वहाँ पर सभी जितनी भी चॉइस फिलिंग है, जितनी भी कॉलेज हैं, जितनी भी यूनिवर्सिटी है, सबको जो जो वहाँ पर आ रहा है चॉइस फिलिंग करने को सबको कर दें, जितनी हो सके उतनी सभी कर डालें, ठीक है। ये ध्यान रखें क्योंकि ये सभी चॉइस फिलिंग कर डालें, जो भी वहाँ पर चॉइस फिलिंग के लिए आ रहा है सभी चॉइस फिलिंग कर डालें। अगर ऐसे छात्र जिनके जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस में 610 मार्क्स से अधिक है, ठीक है, यानी कि जिन छात्रों के जनरल ओबीसी, ठीक है, ईडब्ल्यूएस वाले के 610 से अधिक हैं, ठीक है, नंबर 610 से अधिक मार्क्स हैं उनके, और ओ बी एस सी और एस टी वालों के 450 से अधिक मार्क्स जिन छात्रों के हैं, ठीक है, तो ऐसे छात्रों को क्या करना है, जब जब आप चॉइस फिलिंग करें तो सोच समझ कर ही करें, आज ना करें तो कल कर दें, लेकिन ध्यान से सोच समझ कर ही इसकी चॉइस फिलिंग करें। आपको अब चॉइस फिलिंग कैसे करनी है, अगर आप जनरल ओबीसी ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हो, 610 से अधिक मार्क्स आपके हैं, एससी एसटी से 400 अधिक मार्क्स आपके हैं, तो आपको करना क्या है, सबसे पहले तो आपको चॉइस फिलिंग करनी है जो आपके ओल्ड एम्स कॉलेज है, ठीक है, जो old AIIMS college AIIMS college है, यानी कि जो पुराने एम्स कॉलेज हैं, सबसे पहले आपको उनको फिलअप करना है सभी को, ठीक है। उसके बाद जो स्टेट मेडिकल जितने भी कॉलेज हैं आपके, ठीक है, स्टेट मेडिकल कॉलेज, उनको पहले फिलअप करना है। उसके बाद ओल्ड मेडिकल के बाद स्टेट मेडिकल, ये 610 से जिनके अधिक मार्क्स और 450 से अधिक एससी एसटी वालों के मार्क्स हैं, उनको बता रहा हूँ मैं काउंसलिंग के लिए। इनके 610 से 450 से कम मार्क्स हैं, वो सभी चॉइस फिलिंग करते हैं। जिनके इससे अधिक है मार्क्स हैं, वो सबसे पहले अपनी चॉइस फिलिंग करते समय ओल्ड एम्स जितने भी कॉलेज हैं सभी फिलिंग कर फिलअप कर दें, और स्टेट मेडिकल जितने भी हैं सभी फिलअप कर दें, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, जो न्यू, ठीक है, न्यू एम्स जितने भी हैं, ठीक है, थर्ड नंबर पर आपके जितने भी न्यू एम्स हैं, ठीक है, जो नए एम्स कॉलेज बने हैं उनको सभी को चॉइस फिल कर दें, ठीक है। तो इस तरह से आपको ये चॉइस फिलिंग करनी है, ठीक है। और यहाँ पर जो इस तरह से चॉइस फिलिंग करनी है, और मैं आपसे एक रिकमेंड करूँगा कि जब आप चॉइस फिलिंग करें, ठीक है, तो सबसे पहले अपनी ही स्टेट की चॉइस फिलिंग की कोशिश करें, अदर स्टेट की चॉइस फिलिंग के लिए बाद में करें, ठीक है। और यहाँ पर मैं आपसे कहना चाहूँगा कि अगर आपके 610 से 450 से अधिक मार्क्स बढ़ रहे हैं तो इन कॉलेजों को सबसे पहले आप ओल्ड एम्स को जो है चॉइस फिल कीजिएगा, फिर स्टेट मेडिकल, फिर न्यू एम्स को यहाँ पर चॉइस फिल कीजिएगा।
तो इस तरह से आपको अपनी चॉइस फिल करनी है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको अब क्या ध्यान में रखना है, जो छात्रों के जैसे मान लीजिएगा जिन छात्रों के 610 या 450 से अधिक मार्क्स हैं, ठीक है, 450 से अधिक मार्क्स हैं, तो वो छात्र चॉइस फिलिंग करते समय ये जरूर ध्यान रखें कि जिस कॉलेज की आप चॉइस फिलिंग कर रहे हैं उसकी फ़ीस क्या है। मान लीजिएगा आपके पास इतना बजट नहीं है, किसी की 4 लाख किसी की 10 लाख फ़ीस है, तो आपके पास बजट नहीं है तो उस हिसाब से इसको चॉइस फिलिंग कीजिएगा फ़ीस को देखते हुए, ठीक है, फ़ीस को देखते हुए चॉइस फिलिंग कीजिएगा। ये ध्यान रहे जब आप चॉइस फिलिंग करें तो सबसे पहले आप गूगल पर सर्च कर लें कि किस कॉलेज की कितनी कितनी फ़ीस है, उसका मैनेजमेंट क्या है कॉलेज का, ठीक है, उसकी फैकल्टी किस तरह की है, ठीक है, उसका प्लेसमेंट वगैरह किस तरह का रहता है, ये सभी कुछ आप ध्यान में रखें तभी इसकी जो है चॉइस फिलिंग कीजिएगा। तो फ्रेंड्स इन सब बातों का आपको ध्यान रखना है और ध्यान रखें ऐसी कोई गलती ना करें, ठीक है, जिससे आपको बाद में परेशानी हो। जब आप चॉइस फिलिंग करें तो वहाँ पर एक फ़ीस को ज़रूर देख लीजिएगा। मैं आपसे फिर कहना चाहूँगा कि फ़ीस को ज़रूर देख लीजिएगा, ठीक है, बाद में ऐसा ना हो कि आपको दिक्कत हो जाए फ़ीस की। फ़ीस को ध्यान में रखते हुए यहाँ पर आप कॉलेज की चॉइस फिलिंग कीजिएगा। पता लगे आपकी फ़ीस का बजट नहीं है और ज़्यादा हाई लेवल की फ़ीस उस कॉलेज में हो तो आप फिर दिक्कत में आ सकते हैं, ठीक है। जब आप चॉइस फिलिंग करें तो 2-4 घंटे सोच समझ लीजिएगा कि कौन सा कॉलेज चॉइस फिलिंग करना है, क्योंकि फ्रेंड्स यहाँ पर सिक्योरिटी अमाउंट वगैरह बहुत ज़्यादा होता है, लाखों से सिक्योरिटी अमाउंट जाता है आपका, कॉलेज की फ़ीस लाखों से जाती है, तो इसलिए ध्यान रहे चॉइस फिलिंग करते समय ये आपको फ़ीस वगैरह सभी कुछ ध्यान में रखना होगा। उसके बाद फ्रेंड्स आपको ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन किस तरह से करना है, चॉइस फिलिंग ऑनलाइन कैसे करनी है, पेमेंट कैसे करना है, इसके लिए मैं ऑलरेडी वीडियो बना चुका हूँ। आपने अगर वो वीडियो अभी तक नहीं देखी तो चैनल पर जाकर उस वीडियो को देख सकते हैं, उसकी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा। फिलहाल इस वीडियो में इतना था, आपको कोई और दिक्कत परेशानी हो तो नीचे कमेंट में पूछ लीजिएगा।